हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे waaree renewables की। यहाँ पर परसों और कल यहाँ पर हमने बात की थी कि एक्चुअली परसों और उसके पहले के दिन कि करेक्शन आ सकता है। तब कई लोगों को जो है बात जो है अच्छी नहीं लग रही थी, लेकिन जो चार्ट के ऊपर दिखता है हम वो शेयर करते हैं। बड़ी बड़ी मतलब कि हम बात नहीं करते, जो संभावना जिसकी अगर बात करें वो होती है वो हम बात करते हैं। सबसे पहले तो सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को, हमारे चैनल को विजिट जरूर करें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, तो अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो सब्सक्राइब कर लें। टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। बोला था कि इसके अंदर करेक्शन आ सकता है, आया भी। कितना नीचे जा सकता है वो हम देखेंगे। आज तो जो है बिल्कुल ही लोअर सर्किट लगा, वॉल्यूम भी थोड़ा सा कम यहाँ पर दिखा। अब यहाँ पर हम आगे देखें आज के दिन क्या हुआ। सवेरे तो अगर देखें तो थोड़ा सा अच्छा वॉल्यूम था, खरीदारी भी हो रही थी, बिकवाली भी हो रही थी, नीचे आया। उसके बाद थोड़ा दिन एक टिकने की कोशिश की कि लोअर सर्किट ना लगे, लेकिन आखिर में लोअर सर्किट लग गया ग्यारह बजे के आसपास। उसके बाद पूरे दिन लोअर सर्किट ही रहा, थोड़ा सा भी इसके अंदर कोशिश नहीं हुई ऊपर आने की। हालांकि यहाँ पर थोड़ा सा एक हल्का सा वॉल्यूम दिख रहा है। फिर अगर यहाँ पर देखें बुलिंजर बैंड को वीकली चार्ट के ऊपर, अब यहाँ पर हुआ क्या है कि ये जो अठारह सौ रुपये का लेवल है वहाँ पर इसकी मिडल लाइन है, उसके आसपास इसको सपोर्ट मिलने की संभावना रह सकती है, ये भी ना भूलें। अगर थोड़ा सा, इसका मतलब ये नहीं कि बिल्कुल यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है, थोड़ा ऊपर नीचे जा सकता है, दस पंद्रह रुपये ऊपर नीचे, लेकिन वहाँ पर अगर सपोर्ट मिल जाता है तो अच्छा रह सकता है, क्योंकि काफ़ी हफ्तों बाद यहाँ से नीचे टकरा कर ऊपर गया है। तो अगर सब कुछ बढ़िया रहता है तो इसकी ये ऊपरी लाइन जो है अगर वापस से अब स्ट्रेंथ आती है, तेज़ी की शुरुआत होती है, तो ये जो इसकी ऊपरी लाइन है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। लेकिन ये भी ना बोले ये अगले हफ्ते इन तीनों ही मूविंग एवरेज, मूविंग एवरेज तो नहीं बल्कि इन तीनों ही लाइन्स के अंदर जो है थोड़े बहुत चेंजेस भी आ सकते हैं। अब ये नीचे आ रही है, थोड़ी सी और नीचे आ सकती है। सो ये अभी जो है लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकती है। वीकली चार्ट है, कल हफ्ते का आखिरी दिन है, तो कल का दिन महत्वपूर्ण जो है हो रह सकता है। कौन सा जो लेवल है वहाँ पर क्लोजिंग देता है वो देखना बनता है, क्या लोअर सर्किट के ऊपर बंद रहता है या नहीं। साथ साथ यहाँ पर भी अगर देखें तो कई बार मैंने कहा कि यहाँ पर एक सब चीज़ समझने लायक है कि ये जो है परसों के दिन बुलिंजर बैंक से बिल्कुल ऊपर चला गया था, बाहर निकल गया था, और मैंने बोला था कि ऐसी सिचुएशन ज़्यादा दिन तक नहीं रह सकती, और बिल्कुल वही हुआ। अब बुलिंजर बैंड की जो ऊपरी लाइन है वो तो ऊपर जा रही है अभी भी, लेकिन प्राइस मैंने क्या कहा था इसके अंदर आ सकता है, और ये आया भी, भले ही वो ऊपर गया या फिर नीचे, लेकिन इसके बिल्कुल जो ये सिचुएशन थी इस तरीके से बाहर ज़्यादा दिन तक नहीं रह सकता, ऐसा मुझे लग रहा है, और ये बिल्कुल हुआ भी ऐसा। अब यहाँ पर देखें तो इसकी जो मिडिल लाइन है वो तो काफ़ी नीचे है सोलह सौ के आसपास, लेकिन ये धीरे धीरे कर कर ऊपर जा रही है, आगे चलकर ये साढ़े सोलह सौ तक जा सकती है। पहले तो हम देखते हैं एम ए सी डी को, तो यहाँ हल्की हल्की स्ट्रेंथ जो है घटती हुई दिख रही है, लेकिन ज़्यादा नहीं। लेकिन यहाँ पर अगर देखते हैं आर एस आई को तो सिक्सटी थ्री के आसपास आ गया है, ये भी पिछले दिनों में काफ़ी अस्सी के आसपास पहुँच चुका था। तब लोगों को ये लग रहा था कि ये तो वन वे रैली देगा, लेकिन ऐसा नहीं होता, बीच बीच में प्रॉफिट बुकिंग या फिर कंसोलिडेशन भी रह सकता है। अब यहाँ पर ज़रा देखें इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज, ये मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है, सोलह सौ सत्तर का आसपास का जोन है। अभी ये थोड़ा करके और ऊपर जा रहा है, लेकिन ये अगर गिरावट कंटिन्यू रहती है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके आसपास इसको एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है, क्योंकि पिछले दिनों में जब से ये तोड़ा था बार बार इसके ऊपर जाने की कोशिश हो रही थी, फिर इसको अंदर यह ब्रेकआउट हुआ, और अगर नीचे आता है तो ज़्यादा गिरावट आती है तब की बात है। इससे पहले भी कुछ सपोर्ट मिल सकता है, वो भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन अगर ज़्यादा गिरावट आती है तो इसके आसपास इसको सपोर्ट मिलने की संभावना रह सकती है, या तो थोड़ा नीचे या तो थोड़ा ऊपर, इस लेवल के आसपास, मतलब कि सोलह सौ सत्तर के आसपास।
और वहाँ पर एक बार जो है 1650 के आसपास इसने ये जो उछाल आया था वहाँ पर इसने रजिस्टेंस भी फेस किया था। तो ये लेवल जो है पूरा का पूरा एक सपोर्ट का काम कर सकता है। और अब इसका सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। पहले तो जो है ये 1833 का प्राइस है, तो पहला सपोर्ट एरिया जो इसका दिख रहा है तकरीबन तकरीबन सत्रह सौ नब्बे का या फिर अठारह सौ एक जोन की अगर बात करें तो उसके नीचे जो है 1750, उसके नीचे तकरीबन जो है 1680 और उसके नीचे जैसे कि हमने बात की 1640 से लेकर 1660 का जोन। तो ये इसके जो है थोड़े से दूर के सपोर्ट और ये इसके थोड़े से नज़दीकी सपोर्ट दिख रहे हैं। यहाँ से इसके अंदर वापस से वो बाउंस बैक आने की संभावना रह सकती है। अब अगर बात करें तेज़ी की, अगर जो है इसके अंदर यहीं से जो है बाउंस बैक आ जाता है या फिर अठारह से सत्रह सौ नब्बे से अठारह सौ के आसपास, तो कहाँ तक जा सकता है? तो पहले अगर देखें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये 1870 का आसपास का जोन यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फेस कर सकता है। अगर ये लेवल पार होता है तो वापस से 1920, उसके बाद ये 2000 का लेवल, ये इसके जो है नज़दीकी रजिस्ट्रेशन दिख रहे हैं, 2000 को पार करता है तो अब की बार ये 2150 से 2250 तक जाने की संभावना रह सकती है। और अगर 2250 को क्रॉस कर देता है तो फिर 2400 से 2500 तक भी जाने की संभावना रह सकती है। और अगले महीने इसका जो है, इसका नहीं बल्कि इसी ग्रुप का waaree energies का ipo भी जो है वो बड़ा ipo वो भी जो है आ सकता है, तो उस वजह से इसके अंदर वापस से वो थोड़ी सी हलचल देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ पर अगर देखें सोचने लायक बात है कि ये यहाँ पर था चौदह सौ रुपये के आसपास, तो यहाँ से इतना भागा तकरीबन तकरीबन इसके अंदर चालीस पचास परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिली। तो जाहिर सी बात है थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलेगा। तो ये थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग या कंसोलिडेशन चल रहा है ऐसा यहाँ पर लग रहा है। सो कल जो है वापस से हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे कौन से लेवल के ऊपर क्लोजिंग देता है, तो ये जो है काफ़ी बेहतर रह सकता है। तो कल का दिन काफ़ी इसके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। 1810 वो जो बुलिंजर बैंक की वीकली चार्ट के ऊपर अठारह सौ के आसपास की जो मूविंग एवरेज है, मूविंग एवरेज की नहीं बल्कि वो लाइन है, क्या इसके ऊपर क्लोजिंग देता है या नीचे, वो देखना बनता है। वैसे मुझे ऐसा लग रहा है कि कल भी ये नीचे खुल सकता है, लेकिन ये 1790 से 1800 के आसपास एक सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है, वहाँ सपोर्ट लेता ही नहीं, वो देखना बनता है। तो कल हम वापस से चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाई एस एल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.